दोस्तों, हेलो दोस्तों, Education Dot Free चैनल में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे Polity संविधान। पहले वीडियो में हमने पढ़ चुका है कि संविधान में 22 भाग होते हैं और तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद। 22 भाग में क्या-क्या सम्मिलित है हम लोगों ने पहले वीडियो में दे पढ़ चुका है। अगर आपने नहीं देखा है तो आप पहला वीडियो देख सकते हैं। आज हम दूसरे वीडियो में चर्चा करेंगे संविधान और पहला भाग। पहले भाग में क्या सम्मिलित है संविधान। संविधान को हम सरल भाषा में कहते हैं सभी के लिए बराबर कानून को संविधान कहते हैं। भारतीय संविधान में 22 भाग तथा तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद है। ठीक है, अब देखेंगे हम भाग वन। भाग वन हमने पह-, पहले पढ़ चुका है। भाग वन में संघ और राज्य क्षेत्र का वर्णन है, अनुच्छेद एक से लेकर चार तक। अनुच्छेद एक कहता है कि भारत राज्यों का संघ है, यूनियन है। भारत राज्यों का संघ है, अर्थात इसके राज्य कभी भी टूटकर अलग नहीं हो सकते। भारत राज्यों का संघ है अर्थात इसके राज्य कभी भी टूटकर अलग नहीं हो सकते। बात आती है कि आखिर ये टूटकर अलग क्यों नहीं हो सकते। ये देखिए, जिस जो देश फेडरेशन होते हैं उनके राज्य टूट सकते हैं, जैसे सोवियत संघ यूएसए। हमारा देश क्या है, फेडरेशन नहीं है। हमारा देश क्या है, यूनियन है, संघ है, राज्यों का संघ है, अर्थात इसके राज्य कभी टूटकर अलग नहीं हो सकते। नोट, जो भी देश फेडरेशन होते हैं उनके राज्य टूट सकते हैं, जैसे सोवियत संघ यूएसए। ठीक है, अनुच्छेद दो देखें क्या कहता है। अनुच्छेद दो कहता है संसद राष्ट्रपति को पूर्व सूचना देकर, संसद राष्ट्रपति को पूर्व सूचना देकर किसी भी, किसी भी विदेशी राज्य को भारत में मिला सकता है। जैसे सोलह मई उन्नीस सौ पचहत्तर को सिक्किम को भारत में विलय करा लिया गया, सिक्किम का भारत में विलय हुआ। अनुच्छेद तीन, अनुच्छेद तीन कहता है संसद राष्ट्र, संसद में राष्ट्रपति, संसद राष्ट्रपति को पूर्व सूचना देकर, संसद राष्ट्रपति को पूर्व सूचना देकर वर्तमान किसी भी राज्य का नाम, उसकी सीमा बदल सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, बिहार से झारखंड को अलग किया गया अनुच्छेद तीन के तहत। ओडिशा का नाम ओडिशा कर दिया गया अनुच्छेद तीन के तहत। ठीक है, अनुच्छेद चार क्या कहता है, अनुच्छेद दो और तीन को अप्लाई करता है। ठीक है, अनुच्छेद दो और तीन को अप्लाई करता है। इस संशोधन को राष्ट्रपति रोक नहीं सकते। ठीक है, संसद, संसद में दो तिहाई, दो तिहाई मतों से किस बहुमत से पारित करके दो और तीन को कर सकता है, राष्ट्रपति उसका विरोध नहीं कर सकते। चार बस वही दो और तीन को अप्लाई करता है। ठीक है, आज हमने पढ़ा भाग वन। भाग वन के अंतर्गत क्या रखा गया है, अनुच्छेद एक से लेकर चार तक संघ और राज्य क्षेत्र। ठीक है, धन्यवाद।